हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो फाइनली गाइस bgis 2024 के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। पूरा कुछ एक्सप्लेन करते हैं कैसे रजिस्टर करना है Step By Step. जो भी यार न्यू कमर्स है, जो फर्स्ट टाइम ऑफिशियल टूर्नामेंट खेल रहे हैं, उसके लिए तो ये वीडियो नेक्स्ट लेवल हेल्पफुल रहने वाला है। और ये साइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, बाकी ऑफिशियल इंस्टाग्राम पे भी आ चुका है। सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल देना है, सही से डालना क्योंकि इसी पे ओटीपी आएगा। अगर ऐसे ही डाल दोगे तो ओटीपी नहीं आएगा। तो अपना ईमेल एड्रेस डालना, वेरीफाई पे क्लिक करना, देन उसके बाद यहाँ पे एक ओटीपी जनरेट हो जाएगा जो आपके जीमेल एड्रेस पे आ जाएगा। ओटीपी डाल के वेरीफाई कर लेना है आप लोगों को। देन उसके बाद स्टेप टू पे आ जाएंगे अपन। इसमें सब कुछ आपको फिल करना है, लाइक आपका फर्स्ट नेम, आपका जो भी नेम है वो डाल देना। मैं मेरा नाम डाल देता हूँ जयेश। आपका लास्ट नेम जो भी आप नाम के एंड में लगाते हैं वो डाल देना, यादव कर दिया मैंने। अब यहाँ पे गाइस डेट ऑफ बर्थ जो भी आपकी है, मैं ये ऐसे ही भर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ। आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए मैं ये डाल रहा हूँ जिससे आप लोग इजीली भर सकें। अब यहाँ पे गाइस मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो अच्छे से भर देना। यहाँ पे दस नंबर डाल देना आपके मोबाइल नंबर के। ये ध्यान रखना प्लस नाइन वन नहीं लगाना स्टार्टिंग में, ना प्लस ज़ीरो लगाना, ये कुछ भी नहीं लगाना, डायरेक्ट अपना मोबाइल नंबर लिखना स्टार्ट कर देना। अब यहाँ पे गाइस बिग कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है लोगों के माइंड में, Krafton Indian esports user name, ये क्या चीज़ है? ये कुछ भी नहीं है गाइस। जैसे अपना इंस्टाग्राम का एक यूज़र नेम होता है, ये वैसे ही एक सिंपल सी चीज़ है, अपना एक यूज़र नेम क्रिएट हो रहा है। तो आप यहाँ पे कुछ भी चेक कर सकते हैं, जैसे लाइक मेरा metcon है चैनल का नाम, मैं देख लेता हूँ metcon मिल रहा है क्या। यहाँ पे गाइस यूज़र ऑलरेडी टेकन, मैंने ऑलरेडी टेकन क्योंकि मैंने एक और पहले रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ, तो उसमें मैंने metcon से ही रजिस्टर किया है। तो यहाँ पे मैं जयेश डाल देता हूँ, शायद जयेश से मेरे को मिल जाए। जयेश से मेरे को मिल चुका है क्योंकि मैंने अब जैसे मैंने जयेश ले लिया है, अब कोई और नहीं ले सकता ये यूज़र नेम। ये आपको याद भी रखना है, इससे भी लॉगिन करना पड़ सकता है आप लोगों को। देन इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अब आ चुके हैं गाइस अपन स्टेप नंबर थ्री पे। सारे स्टेप्स आप अच्छे से भरना, जिससे ये माइंड में ना रहे कि यार हमारे रजिस्ट्रेशन के टाइम कोई दिक्कत हुई थी, इस चक्कर में हम डिस्क्वालीफाई हो गए। तो अपनी तरफ से रजिस्ट्रेशन अच्छे से करें जिससे आप लोगों के यार चांसेस ज़्यादा हो जाएँ आगे पहुँचने के। तो गाइज़ यहाँ पे अब आधार कार्ड अपलोड करना है अपन लोगों को, तो यहाँ पे इन्हें क्लियरली बताया गया, please make sure that both the front and back clearly visible in image you are going to upload. जो भी आप इमेज अपलोड कर रहे हैं आपको उसको बैक साइड का भी अपलोड करना है आधार कार्ड, और फ्रंट का भी अपलोड करना है। तो ये तो है, और क्लियरली विजिबल होना चाहिए, ऐसे नहीं कि यार धुंधला सा दिख रहा है। अब इसके बाद है guys select this option if you have only year mention in your Aadhaar. किसी किसी आधार में गाइस सिर्फ ईयर मेंशन होता है, डेट मेंशन नहीं होती है, डेट ऑफ बर्थ पूरी मेंशन नहीं होती है। तो अगर आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ मेंशन नहीं है आधार में तो इस पर टिक कर लेना, मेरी तो पूरी मेंशन है तो मेरे को इस पर अनचेक ही रखना है। अब यहाँ पे गाइस ट्वेल्व नंबर का अपना आधार कार्ड डाल देना है। मैं तो ऐसे ही डाल रहा हूँ, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एक और नंबर एंटर करना है। अब यहाँ पे गाइस अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देने हैं, फ्रंट के और बैक साइड के। यहाँ पे लिखा हुआ है upload file max size two M B, दो एम बी की होनी चाहिए, और इसमें फ्रंट करना है और इसमें बैक करना है। तो गाइज़ मैं एक बार अपलोड कर देता हूँ मेरे डॉक्यूमेंट्स। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने अपलोड कर दिया है। इसके बाद आए कंसल्ट पे टिक कर देना है एंड देन उसके बाद क्लिक कर देना प्रोसीड पर।
अब आ चुके हैं गाइज अपन स्टेप नंबर फोर पे, enter your in game name. तो गाइज यहाँ पे आपको इन गेम नेम लिख लेना है, लाइक मेरा नाम है metcon, तो यहाँ पे मैंने metcon टाइप कर लिया है। इसके बाद B G M I U I D यहाँ पे ऊपर की साइड मिल जाएगी यू आई डी, तो ये भी आपको पुट कर लेनी है जो भी यार आपकी है। इसमें मैंने ऐसे ही डाल दिया, आप लोग ध्यान से फिल करना, जो भी आपकी यू आई डी है ऊपर अपने प्रोफाइल में दिख जाएगी आप लोगों को। ये सभी को आइडिया है क्या होती है, ये ऊपर की साइड होती है, जैसे मैंने कर्सर किया ना, यहाँ पे आपको मिल जाएगी आपके प्रोफाइल के। उसके बाद गाइज आप लोगों को एक फ़ोटो अपलोड करनी है यहाँ पे बेसिक इन्फो की, जो आपको गेम पे अपना एक स्क्रीनशॉट खींच लेना है बेसिक इन्फो, जैसे इन लोगों ने यहाँ पे दिखा रखा है सिंपल सा ऐसे, और उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अपना जहाँ भी आप रहते हैं वो सेलेक्ट कर लेना है, मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, और उसके बाद नेक्स्ट। तो गाइस सिक्स्थ स्टेप कुछ भी नहीं है, सब पे टिक करें और यहाँ पे आगे की तरफ बढ़ जाएँ, प्रोसीड टू डैशबोर्ड। तो गाइज़ ये तो मैंने आपको दिखाया कि यार कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं। मैं ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ मेरा जो रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ मैं। यहाँ पे गाइज़ मैंने ये किया है, फ़ोटो मैंने अपलोड कर दिया, आप भी फ़ोटो अपलोड कर लेना। उसके सिवा गाइज़ आप बताते हैं इन गेम क्वालिफायर्स कब से स्टार्ट है। इन गेम क्वालिफायर्स एट अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगे, कब एंड है ये तो पता नहीं, बट एट अप्रैल से इन गेम क्वालिफायर चालू हो जाएंगे। एटलीस्ट पच्चीस लेवल होना चाहिए आप लोगों का, और टीयर प्लेटिनम फाइव से ऊपर होना चाहिए। तो ये है, बाकी इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें इन गेम क्वालिफायर्स आप लोग कैसे ईजिली निकाल सकते हो, क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत सारे टूर्नामेंट्स में इन गेम क्वालिफायर बहुत आराम से निकाल चुके हैं, B M O C, B G I S. तो आप लोगों को यार अच्छे से एक बताएंगे कैसे आप लोग क्लासिक मैच में अच्छे खासे किल सिक्योर कर सकते हैं, कितने का एवरेज लेके चलना चाहिए। और मेक श्योर गाइज अपनी टीम का नाम कमेंट ज़रूर करना, अगर अपन मिलते हैं आगे तो बिल्कुल बूम बाम कर देंगे। तो टीम का नाम कमेंट करना, अगर कुछ मैंने मिस कर दिया हो तो कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पे आप पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक भी दे दूंगा, वहाँ भी आप पूछ सकते हो। और एक और चीज़ यार, अगर आप लोगों के पास टीम नहीं हो रही, आप थ्री मैन हैं, अगर आप सोलो हैं, तो मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, मैं एक ग्रुप क्रिएट कर चुका हूँ, उसमें आप लोगों को ऐड कर दूंगा। तो आप लोगों के लिए एक बेनिफिट रहेगा कि यार आपस में बात करके आप एक टीम क्रिएट कर सकते हैं, और क्या पता आप आग भी लगा दो। अब यहाँ पे गाइज योर टीम, मैंने मेरा टीम क्रिएट कर लिया नेवर डाई, आप देख सकते हो थोड़ा सा ब्लर कर रखा है टीम कोड, जिससे आप लोग ज्वाइन ना कर लो मेरी टीम। यहाँ पे मेरे प्लेयर्स को मैं अभी ऐड कर दूंगा, क्योंकि अभी बहुत दिन है रजिस्ट्रेशन के लिए, इकतीस तारीख को एंड है। तो ये चीज़ें हैं गाइज, आप लोगों को डाल देना अपने यार जो भी है, बहुत ईजी है। चेंज लोगो या पहले स्टार्टिंग पे ऐड लोगो आ रहा होगा, उस पर क्लिक करोगे तो आपका आ जाएगा। शेड्यूल अभी आएगा नहीं क्योंकि स्टार्ट हुए नहीं है चीज़ें। और यहाँ पे गाइज स्टैंडिंग में देखिए तो वो कमिंग सून है, क्योंकि अभी तक अपनी स्टैंडिंग अपन इन गेम क्वालिफायर्स कंप्लीट कर लेंगे ना, उसके बाद यहाँ पे स्टैंडिंग आएगी जैसे इन गेम क्वालिफायर्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे आठ के बाद है इन गेम क्वालिफायर्स, तो तैयारी रखो, बूम बाम करो। टीम का नाम मस्ट है कमेंट सेक्शन में लिखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पूरा कवर करेंगे कैसे इन गेम क्वालिफायर्स ईजिली निकाल सकते हो आप लोग। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और शेयर करो यार, जो भी नए बंदे हैं जिनको रजिस्ट्रेशन में दिक्कत आ रही है उनके साथ ये शेयर करो यार फटाफट से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए सभी को बाय बाय।